Hello everyone, welcome to Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आप लोगों की क्लासेस स्टार्ट हो गई हो गई हैं। यदि आप लोग साइंस की, हिंदी की और कंप्यूटर की अभी तक वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग जाके देख सकते हैं। आज आप लोग की वीडियो मिलने वाले हैं सामान्य ज्ञान की, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। ग्रुप थ्री के अंतर्गत जितने भी पोस्ट है, जैसे सब इंजीनियर, मानचित्रकार और समयपाल, सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्लासेस चल रही हैं। तो आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखेगा और उन वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा जो साइंस के अपलोड हो चुके हैं, हिंदी के और कंप्यूटर साइंस के। ठीक है, आज सामान्य ज्ञान के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। यह वीडियो का पार्ट वन है। आप लोग बता दूं, यह जो वीडियो है एक सीरीज के रूप में आ रही है। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ आ, आप लोग को बता दूं, आप लोग सब इंजीनियर के लिए एक प्लेलिस्ट बना दी गई है चैनल पे, उसमें सारे वीडियो रहेंगी, चाहे जितने भी क्लासेस होती हैं अभी तक आप लोग को उसी में अटैच कर दिए जाएंगे, आप लोग जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग बता दूं, यदि आप लोग से किसी भी क्वेश्चन का आंसर बनता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। और साथ ही साथ आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोग को बहुत ही महत्वपूर्ण क्लासेस मिलने वाले, चाहे आप लोग के टेक्निकल और नॉन टेक दोनों की। ठीक है, चलिए इसका आंसर आप लोग बताइए, फटाफट बताना है। सर्वप्रथम भारत रत्न किसे दिया गया था? वही क्वेश्चन लेके आए हैं जो बार बार पूछे जाते हैं या आप लोग के एग्जाम में पूछे जाने की ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे। सर्वप्रथम भारत रत्न किसे दिया गया था? आप लोगों के सामने ऑप्शन है doctor Sarvepalli Radhakrishnan, doctor C V Raman, Chakravarti Rajagopalachari या उपयुक्त सभी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और साथ ही साथ आप लोग YES Academy के इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होती है वहां पर भी अपडेट कर जाती है। फेसबुक पेज भी है और ट्विटर, टेलीग्राम भी है, आप लोग जहां फॉलो करना चाहते कर सकते हैं, हर जगह आप लोग को अपडेट किया जाता है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं, आप लोगों को ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। इसका राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी, यानी ऑप्शन डी आप लोगों का राइट आंसर होगा। इन तीनों को एक साथ भारत रत्न दिया गया था, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण को, डॉक्टर सी वी रमन को, चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी को। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। ठीक है, सर्वप्रथम भारत रत्न इनको दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग सामने है, नाटो की स्थापना कब की गई थी? नाटो अभी बहुत ही चर्चा में है, जब रसिया यूक्रेन का जो युद्ध चल रहा है उसको लेकर नाटो बहुत ही चर्चा में है, क्या पता आप लोग एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो नाटो से संबंधित एक वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो गई है, जितने भी इंपॉर्टेंट नाटो से संबंधित क्वेश्चन बनते हैं उसकी वीडियो चैनल पे अपलोड है, उसको भी देख सकते हैं। और रसिया यूक्रेन से संबंधित एक वीडियो अपलोड है वार से संबंधित, कि उसके किस कारण विवाद हो रहा है, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो भी वीडियो अपलोड है, आप लोग उसको भी देख सकते हैं करंट अफेयर वाली प्लेलिस्ट में। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा। नाटो की स्थापना जो हुई थी ये हुई थी आप लोगों की 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। कब हुई थी? 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नाटो की स्थापना हुई थी। चलिए आप लोग से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, आप लोग ध्यान दीजिएगा।
इसका तो आंसर चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास हो गया हो जाएगा। चलिए बताइए आप लोग नाटो के जो है हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, कमेंट बॉक्स में सभी लोगों को बताना है। नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? आप लोग गूगल करेंगे तो आसानी से याद रहेगा, बनेगा तो अच्छी बात है, नहीं तो आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर बताया जाएगा, लेकिन आप लोग गूगल कर लीजिएगा, कभी नहीं भूलेगा। एक बात आप लोग ध्यान जरूर रखिएगा कि नाटो का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले सब लोग, बहुत लोग कमेंट कर रहे थे, व्हाट्सएप कर रहे थे, इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर रहे थे कि सर इसकी टेस्ट सीरीज बताइए, कोई बहुत ही बेस्ट टेस्ट सीरीज कौन सी है। तो आप लोग बता दो इसकी टेस्ट सीरीज आप लोग को उपलब्ध करवा दी गई है, इंडिया के बेस्ट फैकल्टी के द्वारा तैयार की गई है। आप लोग बता दूं ये टेस्ट सीरीज आप लोगों को परीक्षा ऐप पर उपलब्ध है। परीक्षा ऐप आप लोग प्ले स्टोर से या इसी वीडियो के नीचे लिंक दी गई, आप लोग जाके फटाफट डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोग जब इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करें तो आप लोग यूज इस कूपन कोड को जरूर अप्लाई कीजिएगा, आप लोग को पचास परसेंट का डिस्काउंट दे दिया जाएगा। ये टेस्ट सीरीज कितने की है? आप लोग नौ नाइन्टी नाइन की टेस्ट सीरीज है, इसको पचास परसेंट आप लोग को डिस्काउंट दिया जाएगा तो फोर नाइन्टी नाइन की आप लोग को पड़ जाएगी। ठीक है, आप लोग एस फिफ्टी आप लोग कूपन कोड जरूर अप्लाई कीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज है। यदि आप लोग सच में इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग इस टेस्ट सीरीज को एक बार जरूर लगा के दीजिए कि आप लोग से कितनी तैयारी है, कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, कितने नंबर आ रहे हैं। एस फिफ्टी कूपन कोड जरूर अप्लाई कीजिएगा। परीक्षा ऐप पर एक टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। इस एस फिफ्टी को अप्लाई करेंगे तभी आप लोग को पचास परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा। इस बात को जरूर ध्यान रखें। इसी वीडियो के नीचे लिंक भी दी गई है टेस्ट सीरीज की, ठीक है, आप लोग जाके फटाफट ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, व्यापारिक उद्देश्यों की पूर्ति हेतु समुद्री जीवों का उत्पादन की क्रिया का क्या कहलाती है? व्यापारिक उद्देश्यों की पूर्ति हेतु समुद्री जीवों की उत्पादन की क्रिया क्या कहलाती है? मेरीकल्चर, पिसीकल्चर या वर्मीकल्चर? या आप लोग ऑप्शन डी भी ले लीजिए, विटीकल्चर। आप लोग ऑप्शन डी भी ले सकते हैं, विटीकल्चर। बताइए क्या होगा राइट आंसर? तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा मेरीकल्चर। क्या होगा? मेरीकल्चर, यानी ऑप्शन ए। अगला सवाल आप लोग सामने है, भारत की पहली महिला आईएएस कौन थी? आप लोग सामने ऑप्शन है, ऑप्शन को पढ़िए और ध्यान से इसका आंसर दीजिए। भारत की पहली महिला आईएएस कौन थी? हर क्वेश्चन में आप लोगों को दस सेकंड का टाइम दिया जाएगा, उसके बाद आप लोगों को आंसर बताया जाएगा। चलिए, भारत की पहली महिला आईएएस कौन थी? ध्यान दीजिएगा, बहुत ही राइट आंसर आंसर होगा। इसका राइट आंसर होगा अन्ना जॉर्ज। क्या होगा? ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, भारत की प्रथम मालगाड़ी कब चलाई गई थी? प्रथम रेल नहीं पूछा, मालगाड़ी पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा। भारत की प्रथम मालगाड़ी कब चलाई गई थी? फटाफट बताइए।
चलिए इसका आंसर हम लोग लेते हैं। आप लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं क्योंकि कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन हो सके। जो भी मन में आप लोग सवाल है आप लोग कमेंट कर सकते हैं या आप लोग इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज, ट्विटर कहीं पे भी आ सकते हैं, आप लोग पूछ सकते हैं। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका राइट आंसर ये क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अठारह सौ इक्यावन में प्रथम मालगाड़ी चलाई गई थी। ठीक है, ऑप्शन ए आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल आप लोग सामने है, नोबेल प्राप्त भारतीय के संदर्भ में असत्य कथन कौन है? नोबेल प्राप्त भारतीय के संदर्भ में असत्य कथन को आप लोग को बताना है, यानी किसको कब सन में नहीं दिया गया था। डॉक्टर अमर्त्य सेन उन्नीस सौ अंठानवे, वी एस नायपाल दो हज़ार एक, वेंकट रमन रामाकृष्णन दो हज़ार नौ, कल्याण सत्यार्थी दो हज़ार चौदह। बताइए इनमें से कौन सा गलत है, इसको कब नहीं दिया गया है नोबेल पुरस्कार? बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग समझ लीजिए, वी वी आई पी क्वेश्चन है। चलिए आप लोग बता दूं इसका राइट आंसर होगा डॉक्टर अमर्त्य सेन उन्नीस सौ अंठानवे। चलिए आप लोग बताइए उन्नीस सौ अंठानवे में नहीं दिया गया था तो कब दिया गया था, कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए। ठीक है, सभी लोग बताना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का। ठीक है, सभी लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग सामने है, भारत में चावल का कटोरा किसे कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, आई होप सभी लोगों से बनना चाहिए क्वेश्चन। भारत में चावल का कटोरा किसे कहा जाता है, यानी किस स्टेट को कहा जाता है? पश्चिम बंगाल, केरल, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश। भारत में चावल का कटोरा किसे कहा जाता है? आप लोग ध्यान दीजिएगा, नॉन टेक पर ज़्यादा फोकस करिएगा, टेक्निकल तो आप लोग पढ़े तो आसानी से बन भी सकता है, नॉन टेक नहीं बनेगा तो फिर तो आप लोग पछताएंगे, क्योंकि बराबर बराबर नंबर आने वाले, सौ नंबर आप लोग नॉन टेक आने वाला है, सौ नंबर आप लोगों का क्या आने वाला है, टेक्निकल। ठीक है, इस बात को जरूर ध्यान रखें। चलिए इसका आंसर आप लोग फटाफट ले लेते हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता है। किसको? छत्तीसगढ़ को। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ आप लोग बता दो, हर राज्य के राज्यपाल, अभी वर्तमान में हर राज्य के राज्यपाल और वर्तमान में राज्य के मुख्यमंत्री कौन है, कम आप लोग सभी लोग याद कर लीजिए, क्योंकि वो भी कम, आप क्या पता आप लोग एग्जाम में करंट अफेयर के रूप में पूछ लिया जाए। ठीक है, आई होप सभी लोग से बनता भी होगा हर राज्य के राज्यपाल और मुख्यमंत्री भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोंगल का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? पोंगल का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? असम, तमिलनाडु, केरल या उत्तर प्रदेश? ध्यान दीजिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा तमिलनाडु में पोंगल का आयोजन किया जाता है। कहाँ पे? तमिलनाडु में, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, निम्नांकित राज्यों में से राष्ट्रीय पटसन संबंधित रेशा अनुसंधान संस्थान उपस्थित है, यानी रेशा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है?
बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन, कोला कोलकाता, वाराणसी, बरेली, कानपुर, हर शहर का नाम दिया है, आप लोग बताइए कहां पर राष्ट्रीय पटसन और रेशा अनुसंधान संस्थान स्थित है। चलिए इसका राइट आंसर होगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा, कोलकाता में। कहां पे होगा? कोलकाता, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सभी लोग ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आंवले के केसलपन, क्या कैसलापन का मुख्य कारण क्या होता है? यानी आप लोगों को थोड़ा सा तिदुआ टाइप में लगता है, तो उसका मुख्य कारण क्या होता है? आंवले के केसलापन का मुख्य कारण क्या होता है? टेटिन, कैप्सिन, सेलिन या एंथोसाइनिन। चलिए इसका राइट आंसर होगा टैनिन के कारण होता है। किसके कारण? टैनिन के कारण, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग सामने है, श्रीनगर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप लोग ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन जरूर आप लोग एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो हर राज्य के आप लोग ध्यान दीजिएगा, या हर नदी के इस किनारे बसे शहर को आप लोग जरूर याद कर लीजिए कि किस नदी के किनारे पे कौन सा शहर बसा हुआ है। यदि आप लोगों को पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो आप लोग एक वीडियो ऑलरेडी सेपरेट चैनल पे अपलोड है कि किस नदी के किनारे पर कौन सा शहर बसा हुआ है, आप लोग सर्च करेंगे बाई YES Academy कि किस नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है, YES Academy, तो आप लोग आप आ जाएंगे। चलिए इसका राइट आंसर होगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा, झेलम नदी किनारे बसा हुआ है। किस नदी किनारे? झेलम नदी किनारे श्रीनगर बसा हुआ है। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप लोग से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, झेलम नदी किनारे तो श्रीनगर बसा हुआ है, तो नदी किनारे स्थित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप लोग से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। आप लोग बताइए, जेबीपी यानी जबलपुर, जेबीपी जबलपुर किस नदी किनारे बसा हुआ है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। जबलपुर जो है किस नदी के किनारे बसा हुआ है, कमेंट बॉक्स में बताइए। एमपी जीके का सवाल है, आप सभी लोगों से बनना चाहिए। जेबीपी यानी जबलपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है, सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगला क्वेश्चन आप लोग सामने है, देवी धुरा मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? देवी धुरा मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? राजस्थान, उड़ीसा, बिहार या उत्तराखंड, बताइए। और मध्य प्रदेश जितने भी मेले इंपॉर्टेंट है उसको भी आप लोग साथ साथ पढ़ लीजिए। आप लोग दिमाग थोड़ा सा लगा लीजिएगा, मेला पूछा जाता है आप लोग एमपी के मेले भी पढ़ सकते हैं। देवी धोरा का मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? राइट आंसर होगा ये उत्तराखंड में देवी धोरा का मेला आयोजित किया जाता है। चलिए आप लोग से एमपी का एक मेला पूछते हैं, ये नहीं बताइए किस जिले में है, आप लोग जरूर बताइएगा। आप लोग बताइए हीरा भूमिया, क्या हीरा भूमिया का मेला कहाँ पे लगता है? हीरा भूमिया का मेला कहाँ पर लगता है, कमेंट बॉक्स में बताइए।
ये मध्य प्रदेश में लगता है, यानी किस जिले में लगता है आप लोग को बताना है। हीरा भूमिया का मेला कहाँ पे लगता है कमेंट बॉक्स में सभी लोग को बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम नियमित दस की जनगणना कब किया गया था? यानी प्रत्येक दस वर्ष में जनगणना किया जाता है, लेकिन पहली बार कब किया गया था आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना है। अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यावन या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा अठारह सौ इक्यासी में प्रथम बार जनगणना की जनगणना की गई थी, दस की जनगणना जो होती है। अब उसके बाद अठारह सौ इक्यानवे में, फिर उसके बाद कब की गई थी, दस दस प्रत्येक दस साल में यह जनगणना की जाती है, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में द्वितीय श्रेणी नागरिक सम्मान है। भारत में द्वितीय श्रेणी का नागरिक सम्मान है। इसमें द्वितीय श्रेणी, प्रथम श्रेणी नहीं, द्वितीय श्रेणी का नागरिक सम्मान कौन सा है? प्रथम श्रेणी में भारत रत्न को आप लोग जानते हैं, प्रथम श्रेणी में पूछा जाता है तो भारत रत्न हो जाता है। क्या होता है? भारत रत्न को प्रथम श्रेणी का पुरस्कार कहा जाता है भारत में। द्वितीय श्रेणी का पुरस्कार किसे है आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा पद्म विभूषण। क्या है? पद्म विभूषण जो है आप लोग का द्वितीय श्रेणी का पुरस्कार, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग सामने है, अहिंसा दिवस का आयोजन कब से प्रारंभ किया गया? अहिंसा दिवस का आयोजन कब से प्रारंभ किया गया? दो हज़ार दो, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार सात या दो हज़ार नौ? अहिंसा दिवस का आयोजन जो है आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये प्रारंभ किया गया था दो हज़ार सात से। कब से? दो हज़ार सात से अहिंसा दिवस का प्रारंभ किया गया था, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। तो ये रही आज की वीडियो, आई होप आप लोग को पसंद आएगी। आप लोग के मन में जो भी सवाल हो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।